डियर एस्पायरेंट्स, इस चैनल में आपका स्वागत है andamanjobs में। आज हम जो है दो वेकेंट पोस्ट उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Andaman Medical College, पूरा नाम है Andaman and Nicobar Islands Institute of Medical Science, और ये अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर काम करता है ये मेडिकल कॉलेज, ठीक है। दो पोस्ट हैं, डेटा मैनेजर, आईटी असिस्टेंट, ठीक है जी। ये एक साल की कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे इसको, इस, अ, रिक्रूटमेंट को प्रोसेस किया जा रहा है। आप अगर वो चाहें तो रे-, आगे चल के, अ, रेगुलर कर भी सकते हैं या वो ड्रॉप भी कर सकते हैं, या आपकी परफॉर्मेंस बेस्ड है, नहीं तो आपको हटा भी सकते हैं। ये वो राइट्स रिजर्व रखते हैं, नीचे आपको इंस्ट्रक्शन में मिल जाएगा ये बातें। अब हम जो पोस्ट है वो देखेंगे, डेटा मैनेजर की सिक्स वेकेंट पोस्ट है, छः डेटा मैनेजर की ज़रूरत है। क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएट, अगर कोई भी साइंस स्ट्रीम से आप ग्रेजुएट हैं, ठीक है, BSc chemistry, physics, biology, horticulture, zoology और भी कई सारे एक्सेट्रा जितने भी ब्रांचेस है जो साइंस है रिलेटेड है, even BSc BS geography भी आजकल आ जाती है, वो सारी चीज़ों में आप अप्लाई कर सकते हैं, डिग्री है तो। साथ साथ आपके पास ये ज़रूरत है कि इंजीनियरिंग जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, और कंप्यूटर एप्लीकेशन की डिप्लोमा होनी चाहिए <laughs> एक साल की। आपके पास अगर एक साल की हेल्थ सेक्टर में आपने कहीं पर एक्सपीरियंस है, काम कर रखा है, तो वो और आपको फ़ायदेमंद होगा। देखिए, लेकिन वो प्रेफरेबली है, प्रेफरेबल है, ठीक है जी। कंसोलिडेट पे यानी कि फिक्स्ड पे है बीस हज़ार रुपये, छः वेकेंट पोस्ट है डेटा मैनेजर की। अगला पोस्ट है आईटी असिस्टेंट। ध्यान दें, बैचलर डिग्री होनी चाहिए आईटी में ही, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बैचलर डिग्री होनी चाहिए। आप जो है सॉफ्टवेयर रिलेटेड भी अगर आपके पास है, यानी कि बीएससी कंप्यूटर साइंस है आपके पास, या बीएससी या बीई कंप्यूटर साइंस है, बीई या बीटेक कंप्यूटर साइंस, या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, या टेलीकम्युनिकेशन, इलेक्ट्रिकल, वो सब भी है, वो भी डिग्री जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके साथ भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, पोस्ट एक्सपीरियंस रिलेवेंट, उसे अप्लाई करें, क्योंकि आईटी असिस्टेंट में ये एसेंशियल में पूछा है एक्सपीरियंस, डेटा मैनेजर में ये नहीं पूछा गया, ठीक है। आईटी असिस्टेंट की मंथली पे है ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ, ठीक है। एज लिमिट है एटीन से थर्टी थ्री ईयर्स मेल के लिए, और फीमेल के लिए एटीन से थर्टी एट ईयर्स। अब अगला जो है, इस ये कहाँ आपको इसी फॉर्म के नीचे फॉर्मेट दिया गया है। उनतीस तारीख इसकी आखिरी तारीख है फॉर्म जमा करने की। आप कहाँ पर जमा करोगे? एनएम्स जो है जीबी पंत हॉस्पिटल, अभी लोग जो कह रहे हैं उसी के ठीक पीछे ही है, वहाँ पे कॉलेज की खुद, अ, रिसेप्शन, वहाँ पर आप जिसे जमा कर सकते हैं। रिक्रूटमेंट सेल जहाँ पे है, देखिए पैराग्राफ फर्स्ट में ही देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रिक्रूटमेंट सेल एनिम्स, वहाँ पे आप जमा करोगे उनतीस तारीख चार बजे से पहले, ठीक है जी। सारे कॉपीज़ जो है आपके जो है उसे सेल्फ अटेस्टेड करके फ़ोटो आईडी, इनकम्प्लीट एप्लीकेशन आपकी रिजेक्ट की जाएगी। आप जो है ऑनलाइन एंटरटेन नहीं किया जाएगा इस फॉर्म को, ठीक। और जो है ये उनके पास इंटरव्यू जो है वो रीशेड्यूल भी कर सकते हैं, वो उनके पास ये राइट्स हैं, ठीक है। आप टी ए डी ए यानी कि ट्रैवल अलाउंस, डेली अलाउंस ये नहीं मांग सकते, ठीक है जी। आपकी सिलेक्शन हो रही है नहीं हो रही है, आप इंटरव्यू अटेंड करो, ये सब चीज़ें नहीं मांग सकते। इनकम्प्लीट अगर आपके पास कोई क्वालिफिकेशन है, आप फॉर्म में बता रहे हो और आपने अटेस्टेड कॉपी कुछ सेल्फ अटेस्टेड आपने जमा नहीं करी है, वो तो आप तभी रिजेक्शन हो सकती है, ठीक है। ये सारी पोस्ट टेम्प्रेरी है, आप रेगुलर जॉब के लिए आप रिक्वेस्ट नहीं कर सकते, कोई राइट नहीं, नो राइट टू क्लेम। देखिए यहाँ पे इस पॉइंट में लिखा है no right to claim for regular appointment, ठीक है जी। सारी डिसीजन सिलेक्शन कमेटी अपने पास रखते हैं, ठीक है, कौन सा कैंडिडेट को फाइनल किया जाएगा। अब आगे फॉर्मेट देख लीजिए, ये आप कैपिटल लेटर में फिल कर दोगे, फोटोग्राफ लगाओगे, नाम पता, पिता का नाम, email ID, mobile number, nationality, age, birth, permanent address और स्कूल सर्टिफिकेट, कॉलेज का सर्टिफिकेट, ठीक है जी। और एक्सपीरियंस आपने जो है वो भी ऐड कर लेना है और जो जो प्रूफ आप दे रहे हैं उसमें आप टिक करते जाएंगे, नीचे सिग्नेचर करते हैं, डेट और प्लेस लिखें। अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें आगे वीडियोस के लिए।